हेलो फ्रेंट्स दो सब्सक्राइब एंड क्लिक ओन रिंग आइकन तो गेट फास्ट नॉटिफिकेशन वेलकम फ्रेंट्स अलफ दिन पर लाश्ट वीडियो में हमने बात करी थी फ्री आइटम इन्वोईस के बारे में एक एक्जामपल हमने देखा था और एक प्रैक्टिकल कोश्चिन्स आज के क्लास में हम देखने वाले हैं पिछले चैप्टर से ही रिलेटेड यहां पर कोश् करें कुछ आइटम्स जो की फ्री क्वांटिटी के साथ हमने पर्चेस करें नीचे आप देख पाएंगे एक टेबल है जिसमें प्रोडक्ट नेम और क्वांटिटी मेंशन है अमाउंट भी उनका मेंशन है और फ्री आइटम नेम उसी के जश्ट आगे आपको यहां पर में मेंशन नहीं है क्योंकि फ्री आइटम की हमें सिर्फ एंट्री करनी है स्टॉक में उसका अमाउंट है यहां पर हमें शोर नहीं कर रहा है यसी तरीकी से फ्रोटी का 2.25 लिटर की 20 पीसिस हमने पर्चेस करी है जिसमें आपको फ्रोटी के 200 ml के 10 क्वांटिटी फ्री मिल रह हम फ्री एंट्री कैसे चड़ाएंगे वो हम देखने वाले हैं आज की क्लास में उसके बाद हम देखेंगे नीचे की तरफ एक टेबल दी गई है जिसमें सोल्ड करा है हमने माथू को कुछ आइटम से यहां पर मेंशन है क्वांटिटी के साथ और जो जो फ्री आइटम दि ली है उसके बाद हमें यहां पर एंट्री करनी है यहां पर इंवेंट्री के अंदर हम यूनिट्स ओफ मेजर पास करा देते हैं उसके बाद आइटम्स की लिष्ट हमें डाल देनी है पैपसी 2 लिटर उसके बाद इसका यूनिट्स ओफ मेजर पीसीज में रखते हुए क्य प्रोडक्ट सबस्क्राइब करें। यहां पर प्रचेस का एक लेजर बना लेते हैं। अगरवाल पार्टी से हमने यह परचेस करें। सबसे पहले कि राइटर में डालते हूए हम यह लिश्ट सेव करा देंगे। अगर outstanding report आप देखना चाहते हैं तो balance bill by bill को set कर दीजी, yes. Then हमें accounting voucher में F9 के अंदर एक purchase bill pass करना है, अगरवाल से हमने जो जो purchase करे हैं. Purchase करने से पहले हमें यहाँ पर एक तो features को activate करना होगा, और साथ ही साथ free items की stock entry भी करनी होगी. क्योंकि यहाँ पर items तो available हैं, लेकिन जो free items मिले हैं, उनकी भी हमें entry करनी होगी stock item में. तो सबसे पहले तो हम यहाँ पर F11, F2 प्रेस करते हुए features को zero value transactions को pass कर देते हैं, zero value transaction को pass करने के बाद हम free items की भी एक item entry बना लेते हैं. यहाँ पर हमने डाल दिया है 500 ml की जो Pepsi है, वो free item में हमारी मिल रही है, उसके बाद fruity 200 ml, then हमारा jams के pouch, वो सब हमने यहाँ पर entry को pass करा दिया है, जो free items related entry हमारी थी. दन हमें accounting voucher पर जाना है फिर से F9 प्रेस करना है, और यहाँ पर अगरवाल से अब free items के साथ साथ पहले हम main item की entry करेंगे, then free item की हमें यहाँ पर entry pass करानी है, Pepsi 200, Pepsi 2 liter के हमें यहाँ पर जो quantity है उसकी 25, 75 रुपीज पर पीस के हिसाब से, उसके बाद ले लेना है Fruity 2.25 liter, 20 pieces, 95 रुपीज पर पीस के हिसाब से, then उसके बाद हमें ले लेना है यहाँ पर dairy milk silk, इसके 50 pieces हमें डालने है, 85 रुपीज पर पीस के हिसाब से, और साथी साथ हमें free items की भी यहाँ पर entry करनी है, Pepsi 500 ml है, उसके 5 पीस हमें मिल रहे है, rate हमें यहाँ पर नहीं डालना है उसका, Fruity के 200 ml के हमें 10 pieces free मिल रहे हैं, उसकी सिर्फ हमें entry डालनी है, और gems pouch के भी 10 pieces, तो rate हमें यहाँ पर नहीं डालना है, क्योंकि यह free item है, सिर्फ quantities हमें यहाँ पर डालनी होगी, उसके बाद अगर हम देखें, stock summary में, तो इनकी quantity भी यहाँ पर show होगी, बट rate यहाँ पर show नहीं होगी, उसके बाद हमने यह products में से जो product बेचे हैं, वो party है, माथूर जिसको हमने product बेचे है, Pepsi, 2 liter की, 85 की हिसाब से, Fruity हमने same to same rate पर यहाँ पर बेची है, और gems के भी pouch यहाँ पर बेचे हैं, और जो free item है, वो है Pepsi और Fruity, तो इनकी entry हमें डालने से पहले, laser बनाना होगा party का, और sale का laser बनाना होगा, account info, laser, create, यहाँ पर माथूर काम, sundry data में laser डाल देते हैं, और उसके बाद, sale की entry के लिए, sale का laser, यहाँ से हमने pass करा दिया है, accounting voucher में जाना है, F8 को button press करते हुए, माथूर को हमने जो product बेचे हैं, उनकी list हमें यहाँ पर डाल देनी है, 5 pieces हमने Pepsi के, यहाँ पर rate हमें डालना है 85 rupees, then हमने यहाँ पर जो sale करा है, उसमें है fruity 2.25 liter, उसका rate हमें 95 डालना है, और हमने यहाँ पर jams भी sale करे हैं, 10 rupees packets के साब से, जो हमें free मिले थे, वो हमने यहाँ पर पैसो में sale करे हैं, यहाँ पर जो free item हमें add करने है, Pepsi 500 ml के 1 pieces, और यहाँ पर हमें fruity 200 ml के 2 pieces, जो हमने free दिये हैं, यह सभी entry डालने के बाद, हमारा stock कम हो जाएगा, क्योंकि जितना भी हमने product sale करा है, वो हमारे stock में से कम हो जाएगा, और free items भी जो थे, वो भी हमारे stock में से कम हो जाएगे, profit की बात करें, तो profit and loss पे हमारा जो gross profit और net profit है, क्योंकि हमारे को indirect खर्चे नहीं है, तो net profit यहाँ पर 100 रुपे का आ जाता है, तो यह था एक practical questions, जो आपको helpful रहेगा आपके practice exercise के लिए, next वीडियो में हम दात करेंगे और नए chapter की, जिसके लिए आप जुड़े रहिए, साल फद्धिन के साथ, thank you. झाल